सो, दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Sachin Shivalia और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। यहाँ हम लोग बहुत सारी ऐसी जानकारी देते हैं जो फिल्मी दुनिया से जुड़ी होती हैं और आप लोग पिछली काफ़ी सारी वीडियो को देखते आ रहे हैं, तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आप पूरी देखेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा अगर आपको ये पसंद आती है। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों मैंने एक वीडियो बनाई थी साउंड रिकॉर्डिंग के बारे में कि आप अपना गाना कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप अपनी म्यूजिक को कैसे कंपोज करवा सकते हैं और कैसे आप स्टूडियो में ले जा सकते हैं, कैसे लिखवा सकते हैं, कैसे सिंगिंग कर सकते हैं। ये सारी प्रॉपर जानकारी मैंने दी थी कि आप एक ऑडियो प्रॉपर तरीके से कैसे रिकॉर्ड करवा सकते हैं, मतलब आपका एक ऑडियो रिकॉर्ड करवाने में लगभग कितना खर्चा आ जाता है। तो उस वीडियो को बहुत लोगों ने सराहा, बहुत लोगों ने पसंद किया। मैं आपका सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ उस वीडियो के लिए। लेकिन बहुत सारी कमेंट्स आती थी उस लोगों में और मैंने उसमें एक नंबर दिया था जो कि मेरा खुद का WhatsApp और कॉन्टैक्ट नंबर था। मैंने इसलिए दिया था कि अगर आप साउंड रिकॉर्डिंग के संबंध में कोई जानकारी चाहते हैं या फिर किसी भी प्रकार की आप कोई दूसरी जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे संपर्क कर सकते हैं। लेकिन वहाँ पर क्या होता है, उस वीडियो में तो मैंने बताया था कि आपको कैसे कर सकते हैं सारे काम ऑडियो रिकॉर्डिंग के बारे में, ठीक है। लेकिन उस रिकॉर्डिंग के अंतर्गत मेरे पर बहुत सारी कॉल्स आती थी, बहुत सारे WhatsApp मैसेज आते थे, सभी यही बोलते थे, सर आप recording studio से बोल रहे हैं, सर हमें ये करवाना है, हमें वो करवाना है, मैं सिंगर हूँ, मैं ये राइटर हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। भाई दोस्तों, अगर आप सिंगर हैं, राइटर हैं, कंपोजर हैं, सब कुछ है, मैं मानता हूँ आपके अंदर टैलेंट है, लेकिन ये दुनिया भरी पड़ी है इन चीज़ों से, तो आपको अपने लेवल पे स्ट्रगल करना पड़ेगा, आपको सर्च करना पड़ेगा, ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। मैं सिर्फ आपको जानकारी दे सकता हूँ, आपको रास्ता बता सकता हूँ। तो दोस्त, अगर आपको सच में हेल्प चाहिए सिंगिंग रिकॉर्डिंग के बारे में, तो उसके लिए आपको पैसा खर्च करना पड़ता है। इसका मतलब ये नहीं है कि हेल्प कि मैं आपको अपनी तरफ से पैसा भी लगाऊंगा और आपका गाना भी रिकॉर्ड हो जाएगा, आप सिंगिंग भी करेंगे, आप रिस्क भी लेंगे, मैं रिस्क लूँगा आपके ऊपर, ऐसा नहीं है। अगर आपको मार्केट में लॉन्च होना है या आपको कुछ करना है या आपको कुछ भी अपने जीवन में आगे लेके जाना है एंटरटेनमेंट की दुनिया में, तो आपको खुद ही रिस्क लेना पड़ेगा, खुद ही अपना खर्चा उठाना पड़ेगा, खुद ही पैसा खर्च करना पड़ेगा। अब अब वो फ़ायदे नहीं है कि वो उससे रोने से कोई फ़ायदा नहीं कि सर मैं बहुत गरीब हूँ, मैं बहुत गरीब फैमिली से हूँ, मेरे पास पैसा नहीं है, मैं मजदूरी करता हूँ, मैं ये काम करता हूँ, मैं फैक्ट्री में हूँ, मैं वहाँ हूँ, मैं बाहर रहता हूँ। भाई इससे काम नहीं चल रहा। इस इंडस्ट्री में ऐसा काम होते ही नहीं है, ना ही कोई सुनेगा, ना ही कोई किसी के आंसू पनपेंगे आपके, क्योंकि हर एक जानता है कि ऐसे किसी के करने से अगर ऐसे करने लग जाएंगे तो हर कोई रानू मंडल तो बन नहीं जाएगा कि किसी को उठाया और सिंगर बना दिया। तो ऐसा नहीं है, आपको खुद ही स्ट्रगल करना पड़ेगा, खुद ही आपको अपने लेवल की लड़ाई लड़नी पड़ेगी। तो अगर आप सच में गाना रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं, उस वीडियो को देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहा हूँ उस वीडियो को, अगर आपने नहीं देखी है तो देखिए, प्रॉपर ए टू जेड आपको जानकारी दी है कि आप कैसे अपना गाना रिकॉर्ड करवा सकते हैं बहुत ही कम बजट में। सर एक एम पी थ्री रिकॉर्ड होने के लिए ऑडियो का खर्चा केवल एक लाख तक आ जाता है, लेकिन कुछ लोग उसको पचास हज़ार, तीस हज़ार, पाँच हज़ार, दो दो हज़ार में भी रिकॉर्ड करवा रहे हैं। वो आपका खुद का बेस होता है। मतलब आप एक कहावत होती है कि जितनी चीनी डालोगे उतना ही मीठा आपको मिलेगा, और होता ही यही है, आप जितना पैसा डालोगे वैसा ही मसाला आपको तैयार होकर मिलेगा।
तो ऐसा नहीं है कि आप अपने लेवल पे काम करेंगे तो आप फेमस नहीं हो सकते या आपको नाम नहीं मिलेगा या आपको कमाई नहीं होगी। अगर आप पाँच हज़ार का भी गाना रिकॉर्ड करवा रहे हैं तो आपका गाना चल सकता है, उसमें भी आप बहुत कुछ पहचान बना सकते हैं, आगे आपको काम मिल सकता है। लेकिन शुरुआत के पाँच हज़ार तो आपको खर्च करने पड़ेंगे ना। और अगर आपके पास बजट ज़्यादा है तो आप एक लाख खर्च कीजिए, डेढ़ लाख कीजिए, दो लाख खर्च कीजिए, आप उस तरीके का मसाला भी लेंगे और उस तरह का आप कमाएंगे भी। तो ये डिपेंड आप पे करता है कि आप कितना खर्चा कर रहे हैं और कितना आप अपने लेवल पे अपने ऊपर अपने ऊपर इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो इन्वेस्ट का मतलब ये होता है कि हम किसी भी चीज़ में पैसा लगा रहे हैं, उसके बाद में हम उससे चाहते हैं कि रिटर्न मिले, हमें उसके बदले में कुछ ना कुछ वापस मिले। तो इन्वेस्ट वो होता है। खर्च करना ये होता है कि बस हमने खर्च कर दिया, उस पर चाहे हमें कुछ मिले ना मिले। तो अगर आप खर्च करना चाहते हैं तो खर्च कीजिए, इन्वेस्ट करना चाहते हैं अपने पे तो इन्वेस्ट कीजिए। इन्वेस्ट का मतलब होता है आप उस चीज़ को बारीकी से, ध्यान से, सारी चीज़ों के साथ, जानकारी के साथ कीजिए, ठीक है। मैं आपका रिकॉर्ड करवा सकता हूँ गाना, सारे काम करवा सकता हूँ। भाई मैं खुद का पर्सनल स्टूडियो लेकर नहीं बैठा हूँ, मैंने तैयारी की थी लेकिन मेरी तैयारी फेल हो गई, मैं जिसकी वजह से स्टूडियो नहीं खोल पाया हूँ। और स्टूडियो ना खोलने की वजह से मेरे बहुत सारे दोस्त नाराज़ भी हैं और बहुत सारे सिंगर्स को मैं मौका नहीं दे पाया, वरना मेरी इच्छा थी कि मैं हर एक संडे एक गाना रिकॉर्ड करूँगा और उसमें सभी को मौका दूंगा, लेकिन वो नहीं हो पाया क्योंकि आप लोगों ने मुझे इस तरह इतना सपोर्ट किया ही नहीं, ना ही मेरी वीडियो को शेयर किया है, ना ही आप लोगों ने मेरे चैनल को इतना प्रमोट किया है, ना ही अगर अभी कोई फ्रॉडबाजी करने लगे आप उसकी चीज़ों को बहुत ज़्यादा वायरल कर दोगे, दुनिया भर की शेयर करने लग जाओगे, हर चीज़ की आप, आप ऐसा बना दोगे, उसको वायरल बना दोगे। लेकिन यहाँ जो जानकारी करना चाह रहा है, जो आपकी हेल्प करना चाह रहा है, मदद करना चाह रहा है, उस बंदे को आप सपोर्ट नहीं करते। ये कड़वी सच्चाई है, लेकिन बहुत लोगों को ये बुरा लग जाता है। तो दोस्तों जब आप शेयर ही नहीं करोगे, सपोर्ट नहीं करोगे, तो किस बंदे को क्या सपोर्ट मिलेगी, क्या हेल्प मिलेगी, क्या वो आपकी मदद कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। जब आप ही नहीं किसी को मदद कर पा रहे हो तो दूसरा कैसे सोचेगा, कैसे काम करेगा? तो बहुत लोग सोचते हैं कि वो ऐसे ही काम कर देगा, हमारा गाना रिकॉर्ड करवा देगा, हम लोगों को मौका मिल जाएगा, हम लोगों को काम मिल जाएगा। ऐसा नहीं होता। यहाँ पे गिव एंड टेक होता है, मतलब आप कुछ हेल्प करो, हम लोग आपके लिए हेल्प करते हैं, लेकिन आप लोग सपोर्ट ही नहीं करते। बताओ कौन सा सपोर्ट कर रहा है, कौन कितनी बंदे की वीडियो शेयर कर रहा है, कौन सी मेरी वीडियो आपने शेयर की हुई है या क्या किया हुआ है। यार जब आप सपोर्ट ही नहीं करोगे तो मैं कहाँ से आप लोगों के लिए सपोर्ट करूँगा। तो यहाँ पर तो वही बात आती है कि अब अपना काम करो। अपने बहुत सारे लोगों के लिए जानकारी लेकर आया हूँ, बहुत सारी चीज़ों के बारे में बताया कि कैसे आप अपने आप को बचा सकते हो, बहुत लोगों के फ्रॉड के बारे में बचाया, बहुत लोगों को बचाया भी है, बहुत लोगों का पैसा वापस करवाया है, बहुत लोगों ने अपना पैसा फंसा दिया था फ्रॉडगर्दी में, लेकिन जैसे तैसे करवा के उनको को पता नहीं कैसे कैसे करके वापस दिलवाया पैसा। लेकिन जब कोई सपोर्ट करने को तैयार नहीं होता तो वहाँ पे बात ख़त्म हो जाती है फिर, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको कुछ समझ में आई होगी, कुछ आपको मैटर समझ में आया होगा, और आगे से आप मुझे सपोर्ट करिए, मैं आपको हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करूँगा। बहुत लोगों के मैसेज आते हैं WhatsApp पे भी, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, मैं एक्टिंग करना चाहता हूँ, मैं काम करना चाहता हूँ, मैं ये काम करना चाहता हूँ। भाई सपोर्ट तो करो, जब सपोर्ट नहीं करोगे तो मैं कहाँ से मौका दिला पाऊँगा आपको। बाद में ये कह दोगे यार तू पहले खुद ही नहीं कर बन पाया, नहीं बन पाया। भाई आप लोग जैसे सपोर्ट नहीं करोगे तो ऐसे कौन काम करेगा, सोचो। ऐसे तो मैं भी अपना यूट्यूब यूट्यूब छोड़ के बैठ जाऊँगा, मुझे भी क्या ज़रूरत पड़ी है किसी चीज़ के बारे में जानकारी देने की या किसी चीज़ को समझाने की। सब अपना अपना काम देख रहे हैं, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको बस इतने बता सकता हूँ। अगले वीडियो में मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, जय भारत।